Hello friends, welcome to my YouTube channel Pregnancy Tips and Advice, your best friend during pregnancy. आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि प्रेगनेंसी के पहले तीन महीने में आपको क्या नहीं खाना चाहिए। अगर आप पहली बार माँ बन रही हैं तो आप अक्सर सोचती होंगी कि मुझे इस टाइम क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, और कई बार हम कुछ ऐसा खा लेते हैं जो प्रेगनेंसी के दौरान हमें भूल कर भी नहीं खाना चाहिए। तो मैं आपको डेफिनेटली बताऊंगी कि आपको शुरू के तीन महीने में क्या नहीं खाना चाहिए जिससे आपके घर में पल रहा बच्चा सेफ रहे और मिसकैरेज का खतरा बिल्कुल भी ना हो। उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी videos की जानकारी मिलती रहे। चलिए वापस आती हूँ अपने टॉपिक पर। प्रेगनेंसी के शुरू के तीन महीने बहुत नाजुक होते हैं और मिसकैरेज का खतरा सबसे ज़्यादा इन्हीं तीन महीनों में होता है। उससे बचने के लिए सबसे पहले तो आपको कच्चे पपीते का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि इसमें पोटेशियम की मात्रा बहुत ज़्यादा पाई जाती है और इससे मिसकैरेज का खतरा बढ़ जाता है। दूसरा है अनानास। अनानास का सेवन शुरू के तीन महीने में बिल्कुल नहीं करना चाहिए। इसके सेवन से हमारी बॉडी में प्रोमेलिन की मात्रा ज़्यादा बढ़ जाती है, जिससे मिसकैरेज का खतरा बना रहता है। और अगर हो सके तो पूरी प्रेगनेंसी में ही अनानास का सेवन ना करें, क्योंकि इसके सेवन से आपका प्रसव भी समय से पहले हो सकता है। आपने अक्सर ये तो सुना ही होगा कि प्रेगनेंसी के दौरान दूध का सेवन जितना हो सके उतना करना चाहिए, क्योंकि दूध गर्भवती महिला के लिए बहुत ही लाभदायक होता है। पर मैं आपको बता दूं कि अगर आप कच्चा दूध पीने के शौकीन हैं तो आपको आज से ही कच्चा दूध पीना बंद करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आपने दूध नहीं उबाला है तो उसमें बैक्टीरिया मौजूद होंगे और उसके सेवन से आपको प्रेगनेंसी में डायरिया जैसी बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए दूध पीने से पहले ये जरूर ध्यान दें कि दूध अच्छे से उबला हुआ है या नहीं। अब मैं आपको बता दूं कि अगर आपको बैगन का भरता या बैगन की सब्जी बहुत ज़्यादा पसंद है तो आपको ये खाना अपनी प्रेगनेंसी के शुरू के तीन महीने में बंद करना पड़ेगा, क्योंकि बैगन में फाइकोन नाम का हार्मोन होता है और इस हार्मोन की वजह से आपको पीरियड आने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं और आपका गर्भपात हो सकता है। प्रेगनेंसी के तीन महीने के बाद आप बैगन का सेवन एक लिमिट तक कर सकते हैं। आपको प्रेगनेंसी के दौरान क्या खाना चाहिए और कब खाना चाहिए, इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाई है जिसका लिंक मैंने ऊपर आई कार्ड में और नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। अगर आप चाहें तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। साथ ही साथ मैं आप सभी से रिक्वेस्ट भी करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।